गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में हर्षचरित एवं कादंबरी की रचना के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और ये दोनों ही रचनाएँ एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण हैं, अतः आपको ये वीडियो ध्यान से देखना चाहिए। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और YouTube channel India old age को आप लाइक और शेयर करें ताकि आपको आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके। और बेल आइकन दबाइएगा ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकें। और यदि हमारे वीडियो में आपको कोई कमी या गलती लगे तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम सुधार करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं हर्षचरित एवं कादंबरी। सबसे पहले है हर्षचरित की रचना किसने की। हर्ष के राज्य के इतिहास की जानकारी देने वाला ग्रंथ हर्षचरित बाणभट्ट द्वारा रचित है। बाणभट्ट ब्राह्मण और हर्ष का दरबारी कवि था। हर्षचरित में हर्ष के राज्य के इतिहास के बारे में बताया गया है। हर्ष के बारे में जानकारी देने के साथ ही साथ यह ग्रंथ वर्धन वंश के इतिहास के बारे में भी बताता है। ठीक है, इस ग्रंथ के द्वारा ऐतिहासिक विषय पर गद्य काव्य लिखने का पहली बार प्रयास किया गया। यह एक आख्यायिका है जिसमें लेखक अपने समकालीन शासक तथा उसके पूर्वजों के जीवन वृत्त का वर्णन प्रस्तुत करता है। हर्षचरित में आठ अध्याय अथवा खंड हैं, इन्हें उच्छ्वास कहा जाता है। और हर्ष हर्षचरित के जो आठ उच्छ्वास या जो अध्याय हैं उनका विवरण इस प्रकार से देखिएगा। हर्षचरित के प्रथम तीन अध्यायों में बाण ने अपनी आत्मकथा लिखी है। पहले अध्याय का कोई ऐतिहासिक महत्व नहीं है, इसमें स्वयं बाणभट्ट के जीवन और परिवार से संबंधित जानकारी मिलती है। दूसरे अध्याय में उसने अपने वात्स्यायन गोत्रीय प्रीतिकूट नामक ग्राम में निवास करने वाले भृगुवंश तथा अपने बचपन का उल्लेख किया है। इसी में वह हर्ष के संपर्क में आने का विवरण देता है। तीसरे उच्छ्वास में श्रीकंठ जनपद तथा स्थानीश्वर का वर्णन करते हुए वह पुष्यभूति तथा भैरवाचार्य नामक शैव आचार्य के आपसी संबंधों के विषय में बताता है। चौथे उच्छ्वास उच्छ्वास में प्रभाकरवर्द्धन संबंधी उल्लेख है, जहां राज्यवर्धन, हर्षवर्धन, राज्यश्री के जन्म, बचपन एवं कन्नौज के राजा ग्रहवर्मा के साथ राज्यश्री के विवाह जैसी घटनाओं का वर्णन किया गया है। पांचवें उच्छ्वास में सीमा प्रांत पर हूणों के उपद्रव, उन्हें दबाने के लिए राज्यवर्धन को भेजने, प्रभाकरवर्धन की बीमारी तथा मृत्यु का वर्णन किया गया है। छठवें उच्छ्वास में शोकग्रस्त राज्यवर्धन द्वारा संन्यास ग्रहण करने की इच्छा, ग्रहवर्मा की हत्या का समाचार, उसके बाद राज्यवर्धन द्वारा शस्त्र ग्रहण कर मालवराज के विरुद्ध अभियान।
मालवराज की पराजय, दुष्ट शशांक द्वारा छलपूर्वक राज्यवर्धन की हत्या का वर्णन है। इन सब घटनाओं के अलावा हर्ष के समस्त शत्रुओं से बदला लेने तथा पृथ्वी को गौड़ विहीन कर देने की प्रतिज्ञा का भी विवरण मिलता है। सातवें उच्छ्वास में हर्ष के सैन्य अभियान कामरूप के राजा भास्कर वर्मा के राजदूत हंसवेग द्वारा प्रेषित मैत्री प्रस्ताव स्वीकार किए जाने का विवरण है। आठवें तथा अंतिम उच्छ्वास में राज्यश्री की खोज तथा प्राप्ति, दिवाकर मित्र से मिलन तथा राज्यश्री को साथ लेकर सैन्य शिविर में वापस आने का वर्णन किया गया है। इसी के साथ हर्षचरित का विवरण समाप्त हो जाता है। यह ग्रंथ हर्ष के शासनकाल का एक सजीव तथा समकालीन चित्र प्रस्तुत करता है। हर्षकालीन भारत की राजनीति एवं संस्कृति के ऊपर भी हर्षचरित से प्रकाश पड़ता है। हर्षचरित के अध्ययन से हर्ष के समय के लोगों के धार्मिक, आर्थिक, राजनीतिक जीवन का पता चलता है। यह ठीक है कि कहीं कहीं अपने स्वामी की प्रशंसा में बाण ने अतिशयोक्ति कर दी है, किंतु इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि यह पुस्तक लाभदायक जानकारी प्रदान करती है। कॉवेल एण्ड थॉमस ने हर्षचरित का अंग्रेजी में अनुवाद किया। इसने लिखा कि दरबार, शिविर, शांत ग्राम और उससे भी अधिक शांत विहार तथा आश्रम ब्राह्मणों के या बौद्धों के सभी को एक ही रंग में चित्रित किया गया है और उसकी किसकी बाण की कृति चीनी यात्री के विवरण की प्रत्येक चरण पर पुष्टि और पूर्ति करती है। यह पुस्तक प्रत्येक प्रकार के संस्कृत ज्ञान से परिपूर्ण है। अब अगला ग्रंथ आता है कादंबरी। कादंबरी की रचना बाणभट्ट ने की थी। यह संस्कृत साहित्य का सर्वश्रेष्ठ उपन्यास है। बाणभट्ट वर्धन वंश के शासक हर्ष का दरबारी विद्वान था। कादंबरी के अध्ययन से हम हर्षकालीन सामाजिक एवं धार्मिक जीवन का ज्ञान प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो छोटा सा है लेकिन एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः आप वीडियो को अंत तक देखिएगा और हमारे वीडियो में यदि आपको कोई कमी और गलती लगे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम सुधार करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।